अब 하म शुरुआत करते हैं, सबसे पहले एक ऐसा मर्ज जो जिसने पूरे पाकिस्तान को क्या कहें, पूरी दुमिया को जक्राव है और वो है ब्लोड प्रेशर सबसे पहले, ब्लोड प्रेशर क्या चीज है? लोग प्रेशर, हाई ब्लोड प्रेशर उसको एक pressure से flow करना होता है. अजर तो वो blood vessel हमारा सही है, तो अरहाम से flow कर जाता है. लेकिन कुछ हमारी diet से और ace से यह सही चीजें से हमारा blood vessel होता है, वो narrow होना शुरू हो जाता है. तो उसको जादा force चाहिए होती है flow करने के लिए. that is called the blood pressure के वो बढ़ गया है otherwise 120-80 is the normal blood pressure 120-80 is the normal लेकिन ये male team में बच्चों बड़ों बुज़र्गों में different होता होगा थोड़ा सा फरेक है but not very much up to 30 years of age जो है वो आपका 120-80 is normal उसके बाद जैसे होता है तो 5 प्लस करने तो हो जाता है लेकिन sometimes कुछ लोगो 128 से अगर थोड़ा सा भी बढ़ता है तो symptoms आने शुरू हो जाते है और कुछ लोग ऐसे भी patient होते हैं जिनको पता ही नहीं होता कि उनका blood pressure उसको फिर हम silent clear कहते हैं उसको पता ही नहीं चल रहा होता कि उनका blood pressure बढ़ा हुआ है कोई अचाना कोई episode ऐसा आता है कि बहुत acute में हो चले जाते है then they come to know कि उनका blood pressure बढ़े है बट लेकिन mostly लोगों को symptoms आने शुरू चाहते है अच्छा आपको लगता है तीस साल के बाद होता है blood pressure not exactly जरूरी भी नहीं है उससे पहले भी हो सकते है उसके बाद भी हो सकते है आपका lifestyle stresses और क्या आप खा रहे हैं कैसी आपके sedentary lifestyle है या active है आप exercises कर रहे हैं सारी चीज़ें चल रही होती हैं फिर sex मदला आपका male है या female है तो और सबसे आजकल जो है अच्छा मुझे कुछ चार पांच चीज़े बताया है आप दोनों डॉक्टर से मेरे स्वाल है कि किस वज़ा से blood pressure हो सकता है सबसे पहले तो stress आ जाते है stress आ गया अच्छा आप देगे stress अलग तरीके हैं हर age के लोगों को अलग तरीके stress है अब जैसे एक छोटा बच्चा है उसको exams का stress होगा और तो कोई जन्दगी बस के tension नहीं है जाहर सी बाद है आज कल पढ़ाई का हमार education system ऐसा हो गया जबकि अगर आप बाहर के मुलकों में देखें तो high school तक बिलकुल pressures नहीं होते तो आपको लगता है छोटे बच्चे जो है उनमें stress होगा और पते एक और stress हो सकता है parents के बीच में लड़ाई होती है या घर का महौल ऐसा है सास बहु से लड़ रही है निदा घिजा भी जो आपने पात की थी ना इंट्रो में preservatives खाते कि उसमें सोडियूम का लेवल जादा होता है उसकी वज़ा से भी blood pressure, sugar, cholesterol ये सब भी बढ़ता है और हम छोटे बच्चों को तो sausages और जो डबबे वाली chicken के सबान होते है इस अब लांच में तो यहीं होता है मोनो सोडियूम ग्लूटमेट वो जो as a preservative यूज हो रहा है वो एक समझो एक जहर है अच्छे जॉक साथ family history भी क्या बच्चों में आती है देखिए इसमें कुछ बीमारियां ऐसी हैं अलोपेट में जिसमें ये कहा जाता है कि वो खानदान में चलती है तुम्बे में चलती है ब्लेट चलती है उनमें ब्लेट ट्रेशर भी एक भीमारिया है शुगर की तरह नफसियाती अमराज की तरह अभी आपने बच्चों की बात की तो उसमें एक और पहलू देहन में रखी कि हमारे इस माशरे में एक शिद्दत पसंदी खौफ, डर, लड़ाई, जगड़ा और शहर में देशतगर्दी इस सब का और इसको मीडिया हर दिखा भी रहा है तो बच्चे उसे देख रहे हैं और उन बच्चों के पहले जमाने के बच्चों के निजबत अपके बच्चों में एक खौफ का लेवल बढ़ता जारा जा रहा है जिससे एक स्ट्रेस लेवल पर आ जाता है छोट छोटे बच्चे पठाके जलते हैं तो कहते हैं फारिंग शुरू हो गई कोई पुलिस की गाड़ी गुजरते हैं कहते हैं को वाक्या हो गया पहले बच्चे इस तरह से नहीं करते हैं अब उनके दिमाग जाएं इस तरह से भी काम करते हैं फिर डैसे डॉक्स साब में फरमाया कि गज़ा जो हमारे हाँ बहुत नाकस दी जाती है हमें हम पढ़े लिखे लोग भी हमें नहीं पता कि हम क्या गज़ा दे रहे हैं अपने बच्चों को और उससे उनके अंदर आइस्ता आइस्ता तो पहले ब्लड प्रेशर बिलूम बड़ी उम्रों में हुआ करता है लेकिन अब देखा है जाड़ा के छोटी हुम्रों से भी उसनी जगा बनानी शुरू को तो इसकी शरह हमारे माशरे में इसलिए भी बढ़ रही है कि हमारे जिंदेगी खेर फुत्री और एक गयर जैसे कर तो गुजारना शुरू हुआ जी विल्कुल गया तो जब वो घंटी वो नॉक अप होगा कैसी पता चलेगा कि हम बिमार है एक तो यह का अपको हैडिक्स बहुत होते हैं सर में दर्द होता है फिर आपको पैल्पिटेशन होने लगती है मदब के सांस पूल रहा है सांस नहीं जैसे धड़कन तेज हो जाती है सांस भी ह अपको तो फिर उस वाद फिर आपको थे कि देख संथिंग गों कुछ जाल रहा है अच्छा जब चैक कर आते हैं तो पर चलता है कि यह ब्लाग प्रिशुर है जी यह संटम्स हर एच की लोगों के साथ यह होते हैं नहीं हर एक पर डिपैंड कर तो कुछ लोग तो मैंने प यह मतलब गर्मी जादा हो गए तो ब्लड प्रेशर लो हो ही जाता है लेकिन डिफ्रेंशेट निं कर सकता कोई हाई और लो में हाई और लो में क्या फरक है लेकि वैसे तो ऐसी को वाज़ लाइन एक आम आदमी के लिए बतायन नहीं है कि वो यह तै कर ले कि बता दे फॉर और मुझे जहना वो तबियत मेरी बिलकुल डाउन हो रही है बिलकुल लो प्रोफाल में चला गया हूँ है और उसे चकर भी आना शुरू हो जाता है तो इसमें बिलमोम उसको लगता है और उसको यह भी जहन में रखना है कि मैंने बहुत दूर से कुछ खाया पिया नहीं ह ऐा हम मुझे यह सब कैफियोती मिलके लो ब्लेड प्रेशर रोफाल में बिलाड के दर्थ है सरमい दर्थ होता है नेग्रेन भी हो चाता है किसी को उसका तालुक हमशाप ब्लड प्रेशर से नहीं जोड सकते है वो बग stär है ब्लड प्रेशर के भी माइग्रेन पीछे नेही गवारे रैपा करनें लगती है गुल्डि और मान्थे पेँ खिचाओ से पादा हुने होना गर्दन के पीछे की जो जगाएं ये ये दुखेगी कंपटी ये ये चीज दुखेगी इसके इलावा असलिए ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ता है तो एंजाइना के पेंस भी साथ अर्सुसरिट हो जाते हैं तो बाएं तरफ लोग शिकायत करते हैं हमारे हाथों में या दो अब लुको चकर आ रहे हैं और इस तरीखे से या पो जाएं ये वाले स्म्टम से डॉक्ट सा बढ़ा रहे हैं तो कभी जैसे मेरा लो होता तो तो मुझे ये चीजे होती थी या चेक किया तो लो रहा है लो में अगर दर्द हो रहा है लेकिन अगर हाट पर अगर आपके अ अगर है पर वो इदर जाओ की तरह जाता है और पीछे जाओ में भी जाता है मतलब कि आपके बद तीसरी में भी डर्द हो रहा है लेकिन ये ज़ग जादा लेफ साइब लेफ प्रेशर में एक और भी कैफिक होती है बहुत ज्यादा मिलती है वो उसे हम कहते हैं पोस्च्र पूजिशनल वर्टाइब है यानि एक आदमी बहुत देर से बैठा हुआ है लेटा हुआ है किसी खास शेप में जब एदम से उतता है तो उसे एकदम से जन्नाटा आता है जब साहता है और उसे लगता हो अपने आखों में अंधेरा सा आ जाता है तो यह ज्यादा तर यह ब्लेट प्रेशर के लोहों को यह चुकि वो अज़स्ट करता है ब्लेट प्रेशर एकदम से खड़े होते है ना तो पॉस्ट्रल है पर अच्छा